मुझार दोस्तों स्वागत है आपका और आज हम बात करने वाले हैं सोलिस यानमार पैतालिस पंधरा के बारे में हाली में इंडिया में लॉझ किया गया यह नई ट्रैक्ठर कमपनी है तो सबसे पहले आपको बताना चाहूंगा जो सोलिस है वह जो दोनों मिलकर इंडिया में साथ में ट्रैक्ठर बेचेंगे दोस्तो 45-15 एक 48HP का ड्रेक्टर है जिसमें आपको सामने के टैर मिलते हैं 6-16 के और पीछे के टैर जो मिलते हैं 14-28 के मिलते हैं option मिल जाता है 13-68 का लेकिन company अभी 14-28 के ही fit करके देती है और यहां spindle की बात क्यों तो chokor spindle आपको इसमें मिल जाता है straight axle आपको इसमें मिलता है जो front axle हो straight type का मिलेगा और यहांपर single acting rod के साथ power steering आपको इसमें मिलता है और जो center पीने वो काफी stable है जिसके खिसकने के chances काफी कम बने रहते हैं तो दोस्तो अगर हम इसके look की बात करें तो काफी अच्छा और धासू look दिया है और इसके color की तो आपको red color इसमें मिल जाता है लेकिन महिंद्रा से थोड़ा आलाग है और इसमें आपको LED tail lamps भी मिल जाते हैं जो कि farm track पहले देता था लेकिन अब इन्होंने भी देने start कर दिये और और red color के साथ black color की जाली काफी अच्छी लगती ट्रेक्टर में देखने में जब आप इसको पास से दिखोगे दोस्तो इसमें आपको चार प्रोजेक्टर head lamps मिल जाते हैं जो कि कारों में आपको ब्राय देखने को मिलते हैं ज्यादा तर लेकिन इसमें भी आपको चार प्रोजेक्टर head lamps दी है नॉर्मन लाइट का इसमें option नहीं है सामने की जो headlamp है उसमें normal का आपको option नहीं मिलता है दोस्तों जो की काफी अच्छी बात है प्रोजेक्टर headlamp के साथ ही आता है अगर front bonnet की बात की जाए तो आपको single piece hood bonnet आपको मिल जाता है double shock up के साथ जो की ट्रेक्टर की look को और अच्छे से दिखाता है जो काफी stylish लगता है ट्रेक्टर में जब इसको open करते हैं और उपर करते हैं जब तो दोस्तों अगर यहाँ पर हम बात करें इसके सामने से style की तो यहाँ पर आपको सामने के चार प्रोजेक्टर headlamps के बाजू में आपको DRL LED lights मिल जाती है जो की काफी अच्छी बात है जो की सिरफ कारों में पहले देखने को मिलती थी और यहाँ पर जो की ब्रांडिंग है वह भी बहुत जवर्दस कर रखी इनोंने पुरी chrome finish के साथ आपको ब्रांडिंग मिलती है और जो आपको जाली मिलेगी सामने की वह बहुत ही अच्छी black color में यहाँ पर वेल प्लेक जाली आपको मिल जाती है और बोनट के उपर भी आपको रेडियेटर के लिए अलग से ब्लेक कलर की जाली दी गई है दोस्तों इंजन की बात करें तो इससे एर फिल्टर चॉक अलारम के साथ साथ सभा छेंज के लगवागत इसका साइज है और यहाँ पर एर फिल्टर नॉर्मल टायप का आपको एर क्लिनर इसमें मिल जाता है उसस्के पीछे आपको invaluable आतने का यृद्ट्र के जाता है और इसमें यहांब का सभी ध्यूर्कालने मि होता और यहां पर बाद करो तो लुटक की बात करों तो हम पर इसमें की मिल जाती है तो आपको आपको इसमें डालना पड़ेगा जो की काफी अच्छी बात कर आपको यहां पर pump मिलता है 3 cylinder आपको इसमें मिल जाते हैं तो 3 cylinder Di technology के साथ आपको ये tractor मिल जाता है अगर power steering के oil की बात करों तो अलग से space tank दे रखा है यहाँ पर power steering के oil के लिए जिसमें धाई लीटर आपको oil डालना पड़ेगा तो दोस्तो back end side में माच चुके हैं और यहाँ पर लिफ्टों की बात की जाए तो आपको ADDC टाइप की लिफ्ट मिल जाती है, 2000 kg के साथ cat company की, और अगर यहाँ पर हम बात करें, इसके rear axle की तो आपको straight rear axle मिल जाता है, simple सा जादा कोई मजबूती यहाँ पर इतनी दिखाई भी ने देती, जैसे farm track, power track और आज कल तो कुबोटा भी देने लगा अपने tractor में, तो इस normal सा आपको rear axle यहाँ पर मिल जाता है, अगर दोस्तों हम बात करें, इसके PTO की तो 6th pay line के साथ आपको PTO मिलता है, जैसा क्या आप वीडियो में देख रहे हैं, छह जीरी जो कि सभी tractor company आपने tractor में देने लगी है, और PTO के function की बात की जाए, तो अभी तो नॉर्मल 540 मिलता है, लेकिन optional मांगेंगे तो आपको double PTO इसमें मिल जाता है, PTO के HP की बात कि दोस्तों कंपनी ने mention नहीं किया है, यहाँ पर PTO का HP, लेकिन फिर भी मेरे साब से यहाँ पर 42.5 HP का इसका PTO होना चाहिए, जो कि काफी ठीक ठ PTO है, अगर दोस्तों यहाँ पर और function की बात की जाए, तो आपको double QRC कपलर दिये गया है, यहाँ पर auxiliary valve पल्टी पलाव चलाने के लिए, जो कि काफी अच्छी बात है, 48 HP के टेक्टरों में बाकी कंपनी नहीं देती, बहुत सी कंपनी देती है, बहुत सी कंपनी नहीं देत जगर और यहाँ पर अगर पीछे की बात की जाए, तो आपको पीछे भी LED टेल लेंप्स मिल जाते हैं, इस टेक्टर में जो की काफी अच्छी बात है, और पीछे की light इसमें install नहीं की गई, और बहुत इस शांदार LED टेल लेंप्स यहाँ पर, और यह आपका foot accelerator, और अगर अगर यहाँ पर brakes की बात करें, तो आपको multi-disk, outboard, OIB brakes मिल जाती हैं, टेल में डूबी हुई, और अगर यहाँ पर बात करूँ, इसके सबसे बड़ी खामी की तो इसमें आपको differential lock नहीं दिया जाता, प्लेटफोर्म की बात करूँ, तो support platform आपको मिलता है, जालीदार, और बड़ी हाइट वाला भी अच्छे से बैठ सकता है, और यहाँ पर टेक्टर के information, और पीछे भी आपको LED टेल लेंस इसमें मिल जाते हैं, और आपको 4 LED टेल लेंस इसमें मिलते हैं, और पीछे मटगार सेटी रोड, और दोस्तों यह इसकी foot rack, ठीक ठाक foot rack है यहाँ पर, औ और अगर उपर चरते हैं, तो हम सबसे पहले seat पर ध्यान जाता है, तो काफी अच्छी seat है, यानवार ने डिजाइन की है, और यहाँ पर design by solis, जो इसकी handle है, काफी stylus handle मिल जाता है, डेशबूर की बात करो, तो बहुत ही अच्छा dashboard मिल जाता है, आपको सलगता है, थोड़ और फ्यूल की information पूरी मिल जाती है, और फ्यूल की information पूरी मिल जाती है, और बहुत ही अच्छा है, और बहुत ही अच्छा है, आप seat को पर बैठ के देखेंगे, तो silencer हो गएरा, साथ मिजाव सामने टेक्टर का बहुत ही shining color है, दोस्तो गेरों की बात करें, तो यहाँ पर पांच reverse का option मिल जाता है, subtle shift आपको इसमें gear मिल जाता है, और अगर दोस्तो अब इसके gearbox की बात करें, तो constant mesh gearbox इसमें दिया गया है, लेकिन आपको synchron mesh gearbox का option मिल जाता है, लेकिन अभी फिलाल इसमें constant mesh gearbox ही install किया गया है, और यह foot accelerator और यहाँ पर brakes वगएरा, और काफी support platform आप इसमें मिल जाता है, कि स्लोटर भी जैसा आपने अभी वहाँ देखा और यह lifting के controls, draft और position काफी अच्छे यहाँ पर lever दिये गया है, और lever की जो बनावाटे काफी मजबूत है, और यह आपका PTO का gear, यहाँ पर ground PTO और low PTO जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं, और P इसमें मिलता है, और यहाँ पर बंद करने के लिए पोल, और यह charging point भी दिया है, mobile charging point भी आपको इसमें मिल जाता है, mobile रखने की जगा नहीं दी लेकिन, mobile रखने की जगा भी इनको देनी चाहिए थी, charging point दे रहे हो तो, और यह टेक्टर चालू तो 20 से होता, लेकिन बंद 20 स इसे ही होगा यह, और यह पूरा dashboard ऐसा कि आप देख पा रहे हैं, और इधर से हिस्ते की बात करों, तो यह काफी अच्छा दिखता है, आप सीट को पर बैठते हैं, तो mirror भी आपको काफी stylish mirror दिया है, टेक्टर के हिसाब से, और दोस्तों डीजल टेंक की बात की जाए, तो आपको 55 लीटर का बड़ा डीजल टेंक इसमें मिल जाएगा, डबल लोक के साथ, मतलब दो चाबी लगती है, इसमें एक लोक बाहर है, एक लोक अंदर है, जो कि सेफटी के साब से काफी अच्छा दिया है, सॉलिस ने काफी अच्छी बात है, चलिए इसको स्टार्ट करके बहुत ही हलका है, देखिए, बहुत जल्दी पिकावे, देखिए, बहुत जल्दी पिकावे, देखिए, कि दूस्तों अगर हम इसमें में बात करें तो दोवेरियेंट में ही, टैक्टर आपको में जाता है, तू वील ट्राइव और फो वील में में और अगर हम कहना हम कहें हुआ महींद लंबा कहाई है और लबाग की बात करें है, तो च्टिस सब पचास ऐम-मक कि की लंबाई है चोड़ाई की बात करें तो इसका वजन है जो कि काफी ठीक ठाक है और अगर दोस्तों हम बात करें इसके प्राइस वगयर एक तो 6,50,000 रुपय का यह ट्रेक्टर पड़ता है मार्केट में आपको और तालिस एच्पी का और अगर यहां पर इसके वारंटे की तो 5 साल यह 2,000 घंटे जो पहले पूरा हो जाए उसकी आपको वारंटी मिल जाती है इसमें और अगर अगर हम इसकी स्पेसिफिकिशन की बात करें तो 48 एच्पी का आपको इसमें इंजन मिल जाता है 1900 रेटेड रपीम के साथ और यहां पर आपको इंजन में 8 लीटर 200 ग्र 25 लीटर और यहां पर जो लुक है वह काफी अच्छा लुक है जैसा कि आपने देखा तो और और ट्यक्टर मेरे साथ से काफी अच्छा है कई विवर्ज का हमारे यहां कहना है कि यह सोनालिका का ही अथ अलग वरजन दिया गया है सेम कौपी है अब यह तो दोस्तों अलग ह जैसे आप सभी जानते हैं कि सोनालिका की ही ब्रांट है तो कुछ तो कुछ ना कुछ तो मैच करेगा ही तो हो सकता है यह सोनालिका की कोपी हो लेकिन कुछ फीचर इसमें अलग दिये गए जैसे प्रोजेक्टर हेड्लेंप्स वगरा डियारल लाइट्स वगरा